लगभग तीन या चार महीने पहले moto edge 40 को लॉन्च किया गया था और ये जो moto edge 40 neo है ये उसका लाइट वर्जन है, जिसमें आपको सारे फीचर जो हैं वो moto edge 40 वाले ही देखने को मिलते हैं, लेकिन वो फ़ोन का जो प्राइस है वो काफ़ी कम है। वैसे तो इसका प्राइस लगभग पच्चीस हज़ार रुपये है, लेकिन इफेक्टिव प्राइस जो है वो ऑफर वगैरह को ऐड करने के बाद ये आपको बीस हज़ार के लगभग जो है वो मिल जाता है। तो इस वीडियो में हम moto edge 40 neo के बारे में डिटेल से जानेंगे, इसलिए वीडियो में आप मेरे साथ एंड तक बने रहिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो फ़ोन की पैकेजिंग बहुत अच्छी है। इसमें जो मटेरियल यूज़ किया गया है इसे रिसाइकिल किया जा सकता है। फ़ोन की डिस्प्ले कर्व्ड है और फ़ोन का वेट है वो भी ज़्यादा नहीं है। फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। हाथ में फ़ोन की ग्रिप है वो भी काफ़ी अच्छी रहती है और बैक पर जो कैमरा बम्प दिया गया है वो मेटल का है और इस फ़ोन के साथ आपको क्लाइमेट फ्रेंडली केस देखने को मिल जाता है। फ़ोन के बटन और पोर्ट्स की बात करें तो नीचे की साइड में आपको सिम का ट्रे मिलती है, माइक्रोफोन है, यूएसबी टाइप सी पोर्ट है और स्पीकर ग्रिल है। ऊपर की साइड में आपको माइक्रोफोन मिलता है। फ़ोन के साथ में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है। फ़ोन की राइट साइड में आपको वॉल्यूम रॉकर और पावर बटन देखने को मिल जाता है। फ़ोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलता है। अब बारी आती है डिस्प्ले की। moto edge 40 neo में आपको एक सौ चवालीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आने वाली six point double five inch की full H D plus P OLED display मिलती है। डिस्प्ले के साथ आपको H D R ten plus का सपोर्ट मिलता है और तेरह सौ निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। इसकी डिस्प्ले को अगर आप moto edge 40 के साथ कंपेयर करेंगे तो दोनों में आपको लगभग तो दोनों में आपको लगभग सेम डिस्प्ले देखने को मिलती है। इसकी डिस्प्ले का टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। डिस्प्ले पर आपको बेजल्स काफ़ी कम देखने को मिलते हैं, चिन पार्ट काफ़ी कम है और आगे की साइड में जो कैमरा दिया गया है वो पंच होल डिज़ाइन में आपको मिलता है। तो डिस्प्ले की जहाँ तक बात है वो काफ़ी अच्छी डिस्प्ले आपको इस फ़ोन में देखने को मिल जाती है। एक सौ चवालीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट इस प्राइस रेंज में आपको किसी भी दूसरे फ़ोन में देखने को नहीं मिलता है। फ़ोन के साथ आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट दिया गया है। तो वीडियो देखते समय आपको इस स्मार्टफोन में जो है वो साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छी मिलने वाली है। तो फ़ोन जिस प्राइस में आता है उसके हिसाब से इसमें आपको डिस्प्ले जो है वो बहुत अच्छी देखने को मिलती है। अब बारी आती है इसके चिपसेट की। moto edge 40 neo में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7030 चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि सिक्स एन एम फैब्रिकेशन पर बना है। इस फोन में आपको L P D D R four X RAM और U F S two point two storage देखने को मिलती है। बात करें इसके अंतुतु स्कोर की तो इस फोन में आपको पाँच लाख के करीब जो है वो अंतुतु स्कोर देखने को मिल जाता है, जो कि अपने आप में काफ़ी अच्छा है। गेमिंग की बात करें तो मीडियम टू लो सेटिंग पर आप इस स्मार्टफोन में लंबे समय तक गेमिंग कर सकते हैं। इस फ़ोन की खास बात यह है कि इसमें आपको जो प्रोसेसर दिया गया है वो दुनिया का पहला प्रोसेसर है और अभी तक ये प्रोसेसर किसी दूसरे स्मार्टफोन में यूज़ नहीं हुआ है।
बात इसके OS की करें तो इसमें आपको एंड्रॉयड 13 देखने को मिल जाता है और साथ में दो साल के मेजर अपडेट और तीन साल के आपको सिक्योरिटी अपडेट मिल जाते हैं। और फ़ोन की सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसमें आपको IP68 rating मिलती है, जो कि आपको फ्लैगशिप लेवल के स्मार्टफोन में देखने को मिलती है। अगर ये फ़ोन 30 मिनट तक पानी में भी रहता है तो भी इसे कोई नुकसान नहीं होने वाला। अब बारी आती है इसके कैमरे की। इस फ़ोन में आपको सेम वही कैमरा दिया गया है जो कि moto edge 40 में मिलता है और एज 40 का प्राइस जो है वो तीस हज़ार के लगभग है। इसके बैक में आपको 50 मेगापिक्सल का OIS camera और 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा दिया गया है। बात करें फ्रंट कैमरे की तो यहाँ पर आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। फ़ोन के बैक और फ्रंट कैमरे से आपको काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल जाती है। बात करें वीडियोग्राफी की तो इसमें फ्रंट और रियर कैमरे से आप 4K video को 30 FPS पर शूट कर सकते हैं। फ़ोन में आपको लो लाइट मोड भी मिलता है, जो कि कम लाइट में वीडियोग्राफी के दौरान क्वालिटी को इम्प्रूव करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो इसकी जो पिक्चर क्वालिटी है वो moto edge 40 वाली ही आपको इसमें देखने को मिलती है और फ़ोन का प्राइस जो है वो काफ़ी कम है। अब बात करते हैं इसकी बैटरी की। फ़ोन में आपको 5000 हज़ार की बैटरी मिलती है, जो कि 68 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इसके आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज वेरिएंट को आप बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में बाय कर सकते हैं। वहीं जो इसका बारह G B RAM plus दो सौ छप्पन G B storage variant है वो आपको बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। तो ये थी moto edge 40 neo को लेकर मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए।